नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका आज के लेक्चर में। आज का लेक्चर अपन ने most important topic of NEET की सीरीज में aldehyde, ketone and carboxylic acid का लेक्चर रखा है। मेरा नाम है योगेश जैन और आज हम लोग, हमारा जो लक्ष्य है, गोल है, वो है most important topic in aldehyde, ketone and carboxylic acid. अब देखो, हम already hydrocarbon, alcohol, phenol, ether, haloalkane, haloarene revise कर चुके हैं ना। अब थोड़ा दर्द कम हो जाएगा। ऑलरेडी हम बहुत सारी रिएक्शन इस चैप्टर की वहां रिवाइज कर चुके हैं, तो उनको हम सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिवाइज करेंगे, ठीक है ना। तो बता देता हूं फिर भी आपको कि कौन कौन सी रिएक्शंस आपको रिवाइज करनी है। देखो, method of preparation of carbonyl compound, तीन तरह के मेथड ऑफ प्रिपरेशन है, पहले सुनो। कार्बोनिल कंपाउंड लिखा है मतलब इसमें aldehyde ketone दोनों बन सकते हैं इन रिएक्शन से। इससे सिर्फ aldehyde ही बनेंगे, इससे सिर्फ ketone ही बनेंगे। तो कार्बोनिल कंपाउंड के मेथड ऑफ प्रिपरेशन में कौन कौन सी रिएक्शंस रिवाइज करनी है। एक तो ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल, जो हम अल्कोहल फिनॉल ईथर वाले चैप्टर में ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और mild oxidising agent PCC PDC द्वारा, ठीक है ना। ओजोनोलाइसिस या हाइड्रोकार्बन में ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं। कुचरोव रिएक्शन हाइड्रोकार्बन में ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं। तो ये सब हम ऑलरेडी हाइड्रोकार्बन वाले चैप्टर में रिवाइज कर चुके हैं। एक बार आप दोबारा कैसे रिवीजन करोगे, ओनली पीवाईक्यूज कर लेना, इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लेना, आपका काम चल जाएगा। फिर बात करते हैं method of preparation of aldehyde only, सिर्फ aldehyde बनेगा। अब ये इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में, कौन कौन सी रिएक्शंस आपको रिवाइज करनी है। मैक्सिमम रिएक्शंस नेम रिएक्शन है, तो नेम रिएक्शन के आने के चांस वैसे भी ज्यादा होते हैं, नाम ही पूछ लेता है भाई, ठीक है ना। एक Rosenmund reduction H two palladium B S O four वाली, ठीक है ना, वो आप रिवाइज करके जाओगे। Stephen reduction S N C L two plus H C L वाली, वो रिवाइज करनी है। डिबाल एच, डाइबल एच याद है आपको, डाइबल एच चार का रिडक्शन करता है, एक तो carboxylic acid का, एक साइनाइड का, एक एस्टर का और एक एसिड हैलाइड का, और इनको aldehyde में बदल देता है, तो उसको रिवाइज करके जाएं। Etard reaction very famous reaction, chromyl chloride के साथ कराते थे, ठीक है ना। टोलुइन की रिएक्शन, तो यहां से बेंजल्डिहाइड बनता है, तो उसको रिवाइज करके जाए, सीधे सीधे नेम रिएक्शन का सवाल आ जाता है। गाटरमान रिएक्शन, ये वैसे तो हाइड्रोकार्बन में रिवाइज कर ली, लेकिन फिर से कर लेना, बेंजीन की CO plus HCl heat के साथ, तो यहां से भी बेंजल्डिहाइड बनता है। और side chain halogenation, side chain halogenation जब आप इटार्ड पढ़ोगे तो वही मिल जाएगी आपको, वहां से रिवाइज कर लेना। ये रिएक्शंस आपको रिवाइज करके जानी है। रिवाइज करने के बाद एक बार कॉपी में से देखने के बाद फिर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लेना। अच्छा, इस चैप्टर में आपको एक और चीज बता दूं मैं कि aldehyde, ketone and carboxylic acid को आप कंपटीशन वाला चैनल पे माइंड मैप सीरीज है, उसमें लगभग दो घंटे में ही पूरा aldehyde, ketone and carboxylic acid मैंने रिवाइज करवा रखा है। वहां पे माइंड मैप्स बनवा रखे हैं कि देखो इससे ये, इससे ये, इससे ये, इससे ये, इस तरह का माइंड मैप बना हुआ है, तो उससे बहुत जल्दी आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा। तो आप उससे देख के पहले थ्योरी रिवाइज कर लेना, फिर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर लेना, बहुत जल्दी से रिवाइज हो जाएगा वहां से आपका।
फिर बात करते हैं method of preparation of ketone की। तो ketone में एक तो acid derivative RCO leaving group, mainly acid halide की बात करते हैं। तो एसिड हेलाइड की रिएक्शन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ कराओगे, जीआर का मतलब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है ना, तो आपको यहां से भी ketone बनता हुआ नजर आएगा। दूसरा फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन जो हम लोग हाइड्रोकार्बन में रिवाइज कर चुके हैं, फिर भी एक बार देख लेना, यहां से भी आपको ketone बनता हुआ नजर आएगा। तो ये तो कुछ मेथड ऑफ प्रिपरेशन की रिएक्शंस थी जो आपको रिवाइज करनी है। अगली बात करते हैं chemical properties of carbonyl compound, मतलब aldehyde ketone के केमिकल प्रॉपर्टीज की बात कर रहे हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, यहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं। एक तो nucleophilic addition reaction, NAR reaction, इसका मैकेनिज्म आप रिवाइज करोगे, इसका मैकेनिज्म रिवाइज करना है पहली चीज, क्योंकि यहां से रेट का क्वेश्चन बन जाता है, रेट कंपैरिजन का क्वेश्चन बनेगा aldehyde और ketone में, तो aldehyde फास्ट देता है ketone से एनएआर, एक तो वो पढ़ के जाओगे। दूसरा टू फोर डीएनपी टेस्ट है ना, डाइनाइट्रोफिनाइल हाइड्राजीन वाला टेस्ट आपको पढ़ना है, जिसमें ट्रिक बताई थी बिपाशा रोए आकर, रेड ऑरेंज येलो कलर आता है aldehyde ketone और एरोमेटिक aldehyde के साथ, तो वो रिवाइज करके जाना है। सोडियम बाइसल्फाइड टेस्ट, जो सारे एलिफेटिक aldehyde, सारे aldehyde और एलिफेटिक मिथाइल ketone, aldehyde तो सारे देते हैं, ketone में केवल एलिफेटिक मिथाइल ketone ये टेस्ट देते हैं, ये आप रिवाइज करके जाएंगे। Hemi acetal, hemiketal, acetal ketal का फॉर्मेशन आप लोग देख के जाएंगे, एक मोल अल्कोहल और दो मोल अल्कोहल के साथ, वो वाली रिएक्शन भी रिवाइज करके चले जाना एक बार। रिडक्शन रिएक्शंस की बात करते हैं, इसमें रिडक्शन वाली रिएक्शंस भी काफी फेमस है। तो रिडक्शन करेंगे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड और सोडियम बोरोहाइड्रेट से, ठीक है ना। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड वैसे सबको रिड्यूस कर देता है एल्किन एल्काइन को छोड़ के, सोडियम बोरोहाइड्रेट केवल चार को रिड्यूस करता है, aldehyde, ketone, एसिड हेलाइड और अल्काइल हेलाइड्स को, ठीक है ना। तो वो देख के चले जाना आप एक बार। Reduction by red phosphorus HI, बाप रिड्यूसिंग एजेंट है तो सारे ऑक्सीजन ऑक्सीजन हटा देता है। क्लीमेंसन रिडक्शन और वुल्फ किश्नर रिडक्शन फेमस फेमस है, आपको सबको पता है कि कौन कौन सी रिएक्शंस की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है ना। और वो आप रिवाइज करोगे ना माइंड मैप सीरीज से तो सब क्विक रिवीजन हो जाएगा, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगा लोगे तो आपका रिवीजन हो जाएगा बढ़िया से। ऑक्सीडेशन रिएक्शंस में मेनली इसमें टेस्ट होते हैं। अब कौन कौन से टेस्ट आपको रिवाइज करने हैं, एक तो टॉलेंस टेस्ट जिसको सिल्वर मिरर टेस्ट भी बोलते हैं, वो याद मतलब आपको पढ़ के जाना है एक बार, कौन कौन देता है कौन नहीं देता वो देखना है। फेलिंग टेस्ट आपको रिवाइज करना है, हेलोफॉर्म टेस्ट भी आपको रिवाइज करना है, इसमें आयोडोफॉर्म टेस्ट के क्वेश्चन बन जाता है कि कौन आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा कौन नहीं देगा, ठीक है ना, तो ये भी आप रिवाइज करें। Very important reaction aldol condensation, aldo नाम ही पता है आपको, वेरी फेमस है तो, है ना। तो इसमें सेल्फ अल्डोल वाली रिएक्शन, क्रॉस अल्डोल वाली रिएक्शन और रेट्रो अल्डोल। रेट्रो अल्डोल मतलब अल्डोल कंडेंसेशन का प्रोडक्ट दिया होगा और आपसे पूछ लेगा किससे बना है, चार ऑप्शन दे देगा किससे बना है, मतलब इस साल भी ऐसे क्वेश्चंस आए थे, इसलिए बता रहा हूं आपको कि अल्डोल कंडेंसेशन आप एक बार रिवाइज करके जाओ, और ये एनएआर से ही कनेक्टेड है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन से कनेक्टेड है। दूसरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कैनिजारो रिएक्शन, इसमें अल्फा हाइड्रोजन जीरो वाली बात होती है। तो सेल्फ कैनिजारो और क्रॉस कैनिजारो, ये दो रिएक्शंस आप रिवाइज करके जाओगे। सेल्फ वाली डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन होती है और क्रॉस वाली रेडॉक्स रिएक्शन होती है। बात समझ में आ गई? तो ये कुछ chemical properties of carbonyl compound की बात थी, जो जो रिएक्शंस आपको रिवाइज करनी है। अब बात करते हैं carboxylic acid के प्रिपरेशन की। जब आप अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करोगे ना स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से, तो वहां से carboxylic acid बनता है। तो ये प्रीवियस में जितने भी चैप्टर है अपने, अपन हाइड्रोकार्बन से जब से पढ़ते आ रहे हैं, ओजोनोलिसिस वगैरह, हैलोफॉर्म रिएक्शन, रीमर-टीमन रिएक्शन, वो सारी रिएक्शन अपन ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं, तो already done in previous chapters. वैसे तो बहुत सारी हम पहले ही पढ़ चुके हैं। कुछ नई रिएक्शंस जो है वो इंपॉर्टेंट बता देता हूं। ऑक्सीडेशन ऑफ अल्काइलेटेड बेंजीन, मतलब अगर आपका एक भी अल्फा हाइड्रोजन है ना बेंजीन से अल्फा कार्बन पे, ये बेंजीन के अल्फा कार्बन पे एक भी अल्फा हाइड्रोजन है, तो KMnO4 basic medium second step में H प्लस या H3O प्लस इस तरह से लिखा रहेगा, तो वो carboxylic acid बना देता है वहां पे, वो आप रिवाइज करके जाएं। अल्काइल साइनाइड का complete hydrolysis, complete hydrolysis of cyanide आपको carboxylic acid देता है। एस्टर का हाइड्रोलिसिस, वेरी इंपॉर्टेंट, एस्टर का हाइड्रोलिसिस, इसमें वो थ्री डिग्री वाला गेम देख के जाना, मतलब जब आप वो आर सी ओ ओ आर होता है ना, जब आपका आर थ्री डिग्री हो जाता है ना ऑक्सीजन से जुड़ा हुआ, तो वहां पे चीजें चेंज हो जाती है, टूटने का तरीका चेंज हो जाता है, तो वो आप लोग रिवाइज करके जाएं। ग्रिग्नार्ड की CO2 के साथ रिएक्शन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, दो से तीन बार पीवाईक्यू में पूछ ली, कभी इंटरमीडिएट पूछ लेता है, कभी सीधे प्रोडक्ट पूछ लेता है, तो इसको भी आप लोग रिवाइज करके जाए एक बार, ठीक है ना। बाकी तो प्रीवियस ईयर से रिवाइज हो जाएगा, वैसे कोई दर्द वाली बात नहीं है, और वो लेक्चर आप देख ही लोगे माइंड मैप वाला, तो उससे आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा एकदम, अपने कॉम्पिटिशन वाला वाले चैनल पे ही है, है ना। ऐसे mind map series aldehyde ketone ऐसे लिखोगे आ जाएगा ऑटोमेटिकली। केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं carboxylic acid की, बहुत सारी हम ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं, जैसे एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन या अल्कोहल फिनॉल ईथर वाले चैप्टर में रिवाइज कर ली थी। डीकार्बोक्सिलेशन बाय सोडा लाइम और कोलबेज इलेक्ट्रोलाइसिस, ये हाइड्रोकार्बन में ऑलरेडी रिवाइज कर चुके हैं। अब नई कौन सी है, heating of beta keto acid. Beta keto acid को गर्म करते हैं तो वहां से वो कार्बोक्सिलिक फंक्शनल ग्रुप जो है वो ketone दे देता है अपने को basically. Heating of di carboxylic acid, Ohm's gaps को जब हम गर्म करते हैं तो वो वाली चीज भी आपको देखनी है, कभी CO2 निकलता है, कभी पानी निकलता है, कभी CO2 पानी दोनों निकलता है, तो वो भी आप रिवाइज करके जाओ। HVZ reaction very important again, इससे भी प्रीवियस ईयर में बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। अल्फा जब carboxylic acid होगा उसके अल्फा कार्बन पे हाइड्रोजन होता है, तो उस जगह पर हेलोजन लगाने का काम करता है Hell Volhard Zelinsky reaction, very important reaction है। ये कुछ रिएक्शंस थी जो आपको रिवाइज करके जानी ही जानी है। पहले आप वो माइंड मैप सीरीज से थ्योरी रिवाइज कर लेना, पूरी क्वेश्चंस भी हैं उसमें, उसके बाद पीवाईक्यूज कर लेना, आपका मजा में काम हो जाएगा बिल्कुल, है ना, शानदार काम हो जाएगा। तो यही था भाई aldehyde ketone and carboxylic acid में। अब नेक्स्ट चैप्टर अमीन्स की बात करेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट लेक्चर जो है अमीन्स में बता दूंगा आपको कहां कहां से आपको पढ़ के जाना है। धन्यवाद।